हेलो दोस्तों, तो आज के क्लास में हम लोग देखेंगे giemsa stain. देखेंगे हम लोग कि giemsa stain क्या होता है और giemsa stain कैसे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे staining क्या होता है, giemsa stain के इंट्रोडक्शन को देखेंगे, composition को देखेंगे, principle को देखेंगे एंड giemsa stain करने का procedure क्या होता है उसको भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Staining क्या है? Staining एक टेक्निक है जिसके द्वारा सेल के इनर कंपोनेंट को कलर किया जाता है। जनरली staining माइक्रोस्कोपिक स्टडी के लिए यूज किया जाता है, जैसे कि WBC, RBC, platelet, other cells and parasite को माइक्रोस्कोपिक स्टडी के लिए staining किया जाता है। hematology में जनरली चार स्टेन किया जाता है, Leishman stain, Giemsa stain, field stain and Wright stain. पिछले क्लास में हम लोग leishman stain को देखे थे, इस क्लास में हम लोग giemsa stain को देखेंगे, अगले क्लास में हम लोग फील्ड स्टेन को और राइट स्टेन को देखेंगे। giemsa stain एक nucleic acid stain है जिसका यूज hematology में डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, प्लेटलेट और पैरासाइट को स्टेन करने के लिए किया जाता है और इसका यूज साइटोजेनेटिक्स और हिस्टोपैथोलॉजिकल डायग्नोसिस के लिए भी किया जाता है। अब हम लोग giemsa stain के composition एंड principle को देखेंगे। giemsa stain के composition में methylene blue, azure B and eosin होता है और staining के दौरान methanol का यूज फिक्सेटिव के रूप में किया जाता है, जिसका काम होता है smear को फिक्स करना और cell morphology को प्रिजर्व करना। अब हम लोग giemsa stain के principle को देखेंगे। giemsa stain में methylene blue और एजियोर बी बेसिक नेचर का होता है जो कि सेल के एसिडिक पार्ट को कलर करता है, जैसे कि न्यूक्लियस और ग्रेन्युल्स को, जबकि eosin acidic नेचर का होता है जो कि सेल के बेसिक पार्ट को कलर करता है, जैसे कि साइटोप्लाज्म, और eosin आरबीसी को भी कलर करता है। giemsa stain करने के लिए सबसे पहले giemsa stain का वर्किंग सॉल्यूशन बनाना पड़ता है, जैसे कि hematology में giemsa stain का टेन परसेंट सॉल्यूशन यूज किया जाता है। देखिए, टेन परसेंट giemsa stain बनाने के लिए नाइन एम एल डिस्टिल वाटर में एक एम एल giemsa solution को मिक्स किया जाता है। जैसे कि हम लोग पीछे देखे थे कि giemsa stain के composition में methylene blue, azure B and eosin होता है, तो methylene blue और eosin एजियोर बी में डिजॉल्व होता है। एजियोर बी एक एक्वस सॉल्यूशन होता है जिसमें डिजॉल्व होता है। इसी से वर्किंग सॉल्यूशन बनाने के लिए नाइन एम एल डिस्टिल वाटर में एक एम एल giemsa solution को मिक्स करते हैं।
अब हम लोग giemsa stain के procedure को देखेंगे, यानी कि giemsa stain कैसे किया जाता है। सबसे पहले giemsa stain करने के लिए स्पेसिमेन से थिन फिल्म प्रिपेयर करेंगे। उसके बाद उस smear को फिक्स करेंगे methanol में एक से दो मिनट के लिए। उसके बाद से स्लाइड को air dry करेंगे। जब स्लाइड air dry हो जाए उसके बाद स्लाइड के ऊपर ten percent working Giemsa stain को पोर करेंगे और उस स्लाइड को पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद स्लाइड को रनिंग tap वाटर में वॉश करेंगे और उसको air dry होने देंगे। फिर उसके बाद से उसको microscope में ऑब्जर्व करेंगे। अब observation, जब staining के बाद स्लाइड को microscope में ऑब्जर्व करेंगे तो सेल का जो न्यूक्लियस होगा वह ग्रीनिश ब्लू और सेल का साइटोप्लाज्म पिंक दिखेगा। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।